हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी प्याज के पराठे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इनको सुबह ब्रेकफास्ट में बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो चलिए इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और ये मैंने यहाँ पर एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है, आटा इसमें डाल देते हैं। आधी चम्मच नमक डालेंगे, नमक आपने टेस्टी अकॉर्डिंग डालें। नमक को आटे मिक्स कर देते हैं और ये मैंने यहाँ पर एक कप पानी लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक डो लगा के तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, जिस तरह से हम रोटी का डो लगाते हैं बिल्कुल वैसा ही हमें इसका डो लगा के तैयार करना है। तो एक साथ पूरा पानी नहीं डालेंगे। और ये देखिए, इस तरह से हमारा डो बन के तैयार हो गया है। अब ये थोड़ा सा चिपक रहा है तो अब हम इसमें आधी चम्मच ऑयल डाल देते हैं। ऑयल डालने के बाद अब हम इसको मसल मसल के अच्छे से चिकना बना लेते हैं। तो हम इसको पीछे की साइड हथेलियों से इसको मसलेंगे ताकि अच्छे से चिकना हो जाए। फ्रेंड्स, आटे को हम जितना अच्छे से गूँथ लेंगे उतने ही अच्छे हमारे पराठे बनेंगे। तो इसको अच्छे से मसल मसल के मैंने इस तरह से चिकना बना लिया है। ये देखिए कितना सॉफ्ट लगा है। तो अब हम इसको कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं, जब तक हम इसके लिए स्टफिंग बना के तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और ये मैंने यहाँ पर दो से तीन बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं, जिनको मैंने इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है। प्याज को हमें बारीक से बारीक ही चॉप करना है और दो मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ली है, थोड़ी सी मैंने यहाँ पर धनिया की पत्तियाँ ली हैं। एक तिहाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक तिहाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास काली मिर्च का पाउडर नहीं है तो आप अकेली आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालें। आधी चम्मच जीरा डालेंगे, आधी चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच नमक डालेंगे, नमक आपने टेस्टी अकॉर्डिंग डालें। आधी चम्मच मैंने यहाँ पर ये आमचूर का पाउडर लिया है, इससे बहुत ही अच्छा चटपटा सा टेस्ट आएगा। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम इसमें मिक्स कर देते हैं और ये हमारी स्टफिंग बन के तैयार हो गई है। तो अभी हम स्टफिंग को साइड से रख देते हैं और ये देखिए जो हमने आटा गूँथा था वो भी अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम आटे में से लोइयाँ बना लेते हैं। तो इस तरह से हम नींबू के साइज़ की इस तरह की लोइयाँ बना लेते हैं। जिस तरह से हम नॉर्मल रोटी के लिए लोइयाँ बनाते हैं बिल्कुल वैसी हमें लोइयाँ बनानी है। और ये मैंने यहाँ पर सूखा आटा ले लिया है। तो अब हम एक चकला लेंगे और एक लोई रख लेते हैं। अब हम इसको सूखे आटे में लपेटेंगे और इसको थोड़ा सा बेल लेते हैं। हमें इसको पूरा नहीं बेलना है, इस तरह से हमें इसको थोड़ा ही बेलना है क्योंकि हमें अभी इसमें स्टफिंग भरनी है। तो देखिए मैंने इस तरह से रोटी को बेल लिया है। तो अब हम इसमें स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग आप अपने हिसाब से थोड़ी सी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इस तरह से स्टफिंग डाल दी है। अब हम इसको इस तरह से कवर करेंगे। तो हमें इसको इस तरह से मोड़ना है और इसके मुंह को इस तरह से बंद कर देंगे और जो ऊपर एक्स्ट्रा आटा है उसको हम इसमें से निकाल देते हैं। तो अब हम इसको सूखे आटे में लपेट लेंगे।
तो अब हम इसको जितना हो सकता है हाथों से इसको हम चौड़ा कर लेंगे, क्योंकि प्याज प्याज के जो पराठे हैं वो नॉर्मली फट जाते हैं तो हमें इसको जितना हो सके हाथों से इसको चौड़ा कर लेना कर लेना है। इससे क्या हुआ कि ये अच्छे से आसानी से बेल जाएँगे, हमें इसको बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं होगी बेलने में। तो देखिए मैंने हाथों से इसको बेल लिया है। तो अब हम इसको बेलन की सहायता से थोड़ा सा और बेल लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से मैंने इसको बेल लिया है। फ्रेंड्स, आप इसी तरह से पराठा बनाएँगे तो आपका पराठा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। ये देखिए कितना ही अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो अब हम इसको एक प्लेट पर रख देते हैं। तो इसी तरह से हम दूसरा पराठा भी बेल लेंगे। तो एक लोई लेंगे, इसको भी हम बेल देंगे। तो अब हम इस पर भी स्टफिंग लगाएँगे। फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं पराठे। जब भी आपको कुछ जल्दी बनाना है और चटपटा भी खाना है तो आप ये पराठे फटाफट से बना के तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको भी फोल्ड कर देंगे। जो एक्स्ट्रा आटा है उसको भी हम इसमें से निकाल देते हैं। तो अब हम इसको अच्छे से प्रेस कर देते हैं। अब हम इसको सूखे आटे में लपेट के इसको भी हम सेम प्रोसेस से हाथ से जितना हो सकता है चौड़ा कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से जब आप पराठे बनाएँगे तो आपके पराठे बहुत ही अच्छे बनेंगे और बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। तो आप एक बार इस तरह से ज़रूर पराठे बना के देखें। तो इस तरह से मैंने इसको चौड़ा कर लिया तो हम फिर से इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेते हैं और एक बेलन की सहायता से इसको हम हल्के हाथों से बेल लेंगे। तो देखिए ये हमारा दूसरा पराठा भी बन के तैयार हो गया है, कितना अच्छा पराठा बना है। तो इसी तरह से हम सारे पराठे बना लेंगे। तो ये मैंने यहाँ पर दो पराठे बना लिए हैं। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ, इनको सेक लेते हैं। तो अब हम गैस ऑन करके एक तवा रखेंगे और इस पर हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं। आप बटर, घी कुछ भी लगा सकते हैं। तो अब हम इसको नीचे की साइड से सिकने देते हैं और ये नीचे से सिक गया है तो अब हम इसको पलट देते हैं। ये देखिए कितने इसमें ब्राउन स्पॉट्स आ गए हैं। तो अब हम इसमें दूसरी साइड से भी ऑयल लगा देते हैं एक ब्रश की सहायता से। तो अब हम इसको दोनों साइड से अलट पलट के अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। ये देखिए कितना अच्छे से इस पर कलर आ गया है, गोल्डन ब्राउन का हो गया है ये। और ये पराठा भी हमारा सिक के तैयार हो गया है। तो अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। आप देख सकती हैं कितना ही अच्छा लग रहा है देखने में, बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो अब हम सेम प्रोसेस से दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। तो थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं, पराठा डाल देते हैं और इसको भी हम पलट देंगे। ये देखिए नीचे से कितना अच्छा सेक गया है। तो अब हम इसको फिर से पलटेंगे और इस पर ऑयल लगा लेते हैं दूसरी साइड से भी।
ऑयल आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी लगा सकते हैं। अगर आप ज़्यादा ऑयल नहीं खाते हैं तो आप इस पर थोड़ा सा ही ऑयल लगाएँ। तो इस तरह से हम इसको भी दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेते हैं। ये देखिए, पराठा भी दोनों साइड से अच्छे से सेक गया है। बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में, बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो अब हम इस पराठे को भी बाहर निकाल देते हैं। और ये देखिए, ये हमारे गर्मा गर्म प्याज के पराठे बन के तैयार हैं। तो आप इसको दही के साथ या हरी चटनी के साथ अपनी मनपसंद किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.